दोस्तों अग मैं सब्दों का जो हेर फेर होता है उससे बात कि एक बार की बात कि एक सभा में यह बोला गया कि यहां पर उपस्थे सभी लोग लोगों में पचास प्रक्षत लोग मूर्ख हैं इस बात पर बड़ा विरोध हुआ और विरोध यहां पर पहुचा कि प्रेस कॉंफरेंस हो गया लोगों में विबाद हो गया जनता भड़क गई तो यह बात संबंधित ब्रक्षत को पता चली उसने दुबारा प्रेस कॉंफरेंस बुलाया और बोला मैं उस बात के लिए माफी मांगता हूं कि मैंने बोला कि पचास परसेंट लोग बेवकूफ हैं मैं अपने बातों को वापस लेता हूं और मैं फिर कहता हूं कि सभा में पचास परसेंट लोग बोधिमान हैं कहने की बात यह है कि बाते तो सेम थी उन्होंने पहले कहा यहां पे पचास परसेंट लोग बेवकूफ हैं तो बेवकूफ को लगा कि हम लोगों को बेवकूफ कहां गया लेक términ comparison के पहांने परसेंट कुला के अ यह बात कही कि मैं अपने बातों को वापस लेते हूं यह बता कहना चाहूंगा यह उ पचास परसेंट लोग वोधिमान हैं बात तो वही हुए, मुर्ख तो मुर्क ही रह गया है और वो धिमान नहीं हो गया है। इसलिए सब्दों का हैर मुलता है। वो समझने की बात होती है। कि तो हम कहां से चीजए समझ सकती है। उसने बड़ी चातुरता से अपने बात को भी कहली। लोगों से माफ्य भी मांग लिया और बात उसकी वही की वही रहे भी थैंक्यू आप मारे चनल को सेयर सस्ट्राइब और लाइट कर दीजिये क्या